वह सारे रिप्रेजेंटेंटेंशन डालने के बाद भी उनकी जो डिसाबिलीटी पैंसन थी वो 2022 नॉंबर तक भी स्टार्ट नहीं हो पाई इसके बाद उन्होंने जो डिसाबिलीटी का एरियस था उसकी पैंसन के लिए जनवरी 2020 में से लेकर के अक्टूबर 2022 के बीच में उसके बाद यह सारी चीजे होती रही और जो प्रोसेस थी वो टाइम लेती रही लेकिन इसके बाद उन्होंने फिर से इसी के मीन टाइम में एक CPENGRMS पोर्टल के बारे उनको पता चला और वहाँ पर उन्होंने कंप्लेंट फिल्ड की 22 सितंबर 2023 को जिसका नंबर आप सामने भी देख सकते हैं इसके बाद वो जो केस था जो कंप्लेंट फिल्ड की गई थी उसको आगे concern office को यानि की PCDA को forward वहाँ से कर दी गई इसके बाद उनके जो केस था उसको प्रोसेस किया गया और competent authority के पास में वहाँ पर भेजा गया इसी के mean time में जो कैस था जो वहाँ पर फाइल कंप्रेंट की गई थी वह senior officers की meeting में यानि कि SOM की meeting में DOPPW के पास पहुचा यानि Department of Pension of Pension Welfare के जो senior officers की meeting होती है जिसे SOM भी गोलते है वहाँ पर जो डारेक्टरेट दिया गया जो secretary pension थे उनने बोला इस पर जल से जल्द काम करनी चाहिए PCD और उनने जल से जल्द बोला इसके बाद PCD ने बिलकुल immediate वहाँ पर उसके के सेंसेंड किया उसका एरियस वह तीन लाग तिरपन हजार उपर उनके फाइनले जो उनके disability pension के थे उनके खाते में आये 29 जवनी 2024 को यह पूरा खेस था 30 जवनी 2024 को फाइनली उनके account को close कर दिया गया है तो complaint उनने फाइल की थी और उनके account में जितने भी areas बनते थे विद एरियस के साथ में उनके सारे पैसे उनको अखाते में credit किये गए तो फिर मैं आपको बता दूँ अगर आप aware है अगर आप जाग रूख है और आप complaint वगरा करना जानते हैं आप सारी चीजे एड करना जानते हैं तो आपको आपकी जो pensionary benefit है चाह वो areas हो pensions का disability areas हो disability pension हो detailed video ना देंगे आप बस comment box में yes लिख देजेगा अगर उसमें 50 comment भी आ जाएंगे 50 comments भी आ जाएंगे yes के तुम्हें next video को लेकर कर आजाऊंगा और पूरा मैं complaint step by step बताऊंगा कि आपको कैसे उसमें registered करना है कैसे sign up करना है क्या-क्या चीजे fill करनी है और कैसे उस process को follow करना है साथी साथ उस process को follow करने के बाद क्या-क्या steps को जरूरी चीजे को ध्यान रखना है तो यह बड़ी चीजे हैं जो आपको complaint करने के बाद ध्यान रखनी होती है और आपके रियल में आप उस pensions के हगदार है तो आपको पैंसन और उसके जो areas होते हैं वो जल से जल वहाँ पर provide कराये जाते हैं तो ऐसे में pensions के लिए बहुत बड़ी सहूली आते हैं कि CP in grams पर complaint कर सकते हैं पोटल पर और वहाँ पर जाकर के जो complaint है उसको ध्यान में रख करके सारी चीजों को एड कर सकते हैं हम बात कर सकते हैं फिर से जो budget session होने वाला है budget session को लेकर के फिर से चर्चाएं गरम है और चर्चाओं में यह सारी चीजे होने वाली है कि आप फिर से 18 months के DAO DR के areas आपको मिलने वाला है क्या additional pension 5, 10, 15% इन सब का जो budget है वो separate decide होने वाला है इस सब चीजे budget alert होने वाला है आगे आके दिनों में बहुत ज़्यादा चीजे इसमें clear हो पाएंगी यह वीडियो अच्छा लाओ तो like करेगा share सभी के साथ करेगा ऐसी news information updates के लिए चैनल को भी free में subscribe कर लेगा मिलते हैं आपको नश वीडियो मे पैंसर्स, family pensioners as well as कर्मचारियों के लिए बड़ी ख़बरे लेकर आया हूं सामने जैसा कि आप इस screen पर देख पा रहा है साथी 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 से बड़ी ख़बरों के लाबा आपके जो previous comments थे उनको भी लिया जाएगा जिनमें आपके जो भी problems होंगी जो भी समस्या होंगी उ साथी साथा form 16 डाउनलोड पर भी एक बड़ा जो है update आया है वो भी मिया देने वाला हूं चोथी ख़बर है आपके कि जुलाई में आपके basic में 3% का increment होने वाला है कैसे होगा वो बताऊंगा साथी साथ पांच वी जो बड़ी ख़बर है वो family pencil में बड़ो 3 को लेकर के family pencil बड़ी update में दूंगा इसलिए पूरे वीडियो को लास्ता देखी गा और अगर चैनल पर पहली बारा है मैं अपने वीवर से एक अपील करना चाहूंगा हमारे चैनल को please subscribe जरूर करिएगा हम बहुत ही information अच्छी information और अपडेशन के साथ information देते हैं चैनल को free में subscribe जरूर करेगा subscribe के black button को press करके साथ ही साथ आप हमारे वीडियो की latest information के लिए आपको घंटे के निसान को यानि की bell icon को press जरूर करना है bell icon को जरूर दबाना है तभी आपके पास हमारे वीडियो की latest information latest updates आप तक आ पाएंगी और आ आगे इसी तरीके से आगे भी watch कर पाएं चैनल सीधा लेकर चलते हैं और इसके लाबाए एक कोड हम बाद information दे आपको अगर आपकी pension या pension benefit से related कोई अगर problems हैं तो आप हमें comment box में comment करेगा हम next video में उसको लेने की कोशिस करेंगे और आपका जो भी problems होगी वहाँ पर solve करने क पूरी पूरी कोशिस की जाएगी चलिए सीधा लेकर चलते हैं पहली बड़ी खबर कर पर जून मंत की pension आपके खातों में credit हो चुकी है तो आप हमें सबसे पहले comment करके बताएगा कि आपकी जून मंत की क्या pension खातों में आ गई है अगर नहीं आई है तो आप अपना bank statement या message कई बार नहीं आते हैं तो आप बैंक statement चेक करिए गा या online देह सकते हैं तो online जुरूर चेक करिएगा कि आपकी month की इस month की आपकी pension कातों को ले करके तो नोस्टनल इंक्रिमेंट मैं आपने प्रिवेस वीडियो में भी कई बार बता चुका हूं लेकिन बहुत सारे पैंसर और फैमिली पैंसर ऐसे होते हैं जिनको इसके बारे में जानकाली नहीं होती है और उनका एक इंक्रिमेंट का लॉस उठाना पड़ता है बै अबसे विए प्रफिभाज लिवेस पर उनको नौस्टनल इंक्रिमेंट नहीं दिया जाता है तो जब नोस्टनल इंक्रिमेंट एक जनवरी और एक जुलाज को दिया राता को पैंसर को जो रेस्पेंस टिशर जून और एक 30 धिसंवर को जो रिटारमेंट होता है वहाँ प सारे जो पैंसरी बेनिफिट्स हैं वो पैंसर को दिये जाते हैं तो अगर आप भी 30 जून को रिटार्मेंट हुए है तो आप अपने डिपार्टमेंट को या अपने ओफिस को कहिए कि आप उनका नौसल इंक्रिमेंट लगाएं और उनको एक एक एक्ष्टा बड़ा हुआ इ जिसमें नौसल इंक्रिमेंट के बारे में सारी जान का यह दी गई होगी और वहां से आप एक्ष्टा इंक्रिमेंट डाउंलोड कर सकते हैं अप आप आप से ले पाएंगे जिससे आपके और भी बेनिफिट्स हैं उसमें भी आपको सीधा-सीधा फायदा मिल पाएगा बा वो भी अपने offices से जहां भी डीडियो आपका होता है, कैस departments होता है, वहां से जाकर के अपना form 16 वहां से ले सकते हैं, और सारी चीज़े उसमें अप्डेशन करवा सकते हैं, अगली बड़ी खबर की तब चले, अगली बड़ी खबर आ रहा है, जुलाई में बेसिक में इन 3% की बेसिक में इंक्रीज होने वाली है, आप सभी को पता है कि अब आल इंडेक कंज़र प्राइस इंडेक्स का डेटा जो है आने वाला है, लाश्ट वर्क इंडेक हो आ जाएगा, और जैसे यह आ जाएगा, तो उसके बाद में आपका जुलाई मन्त का जो अल इंडेक कंज़र प्राइस इंडेक्स का डेटा है, वो कंफर्म हो जाएगा, और अब आपको 3,50 मेंगाई बत्ता और मेंगाई राहत के मिलने के पूरे पूरे चांसे से आपर दीख रहे हैं, जुलाई से 3,50 आपका फिर से बड़ोतरी हो जाएगा, और बड़ोतरी होने के साथ ही, अब यहाँ पर 53 से 54 परशंट तक मेंगाई बत्त और मेंगाई राहत जा सकता है, अला कि अब एक मंद का और All India Consumer Price Index का डेटा आएगा, जैसे वो आएगा, तो आपका कंफर्म हो जाएगा, डी ए और डी आर किनको कितना प्रतिसद मिलने वाला है, अला कि मुझे जो लगता है कि तीन प्रतिसद तक ही इस बार बढ़ने वाला है, क्योंकि All India Consumer Price Index का डेटा है, उसके basis पर बढ़ोत्री इस बार जादर नहीं होई है, और बढ़ोत्री नहीं होने के चलते आपको तीन प्रतिसद महेंगाई बत्त और महेंगाई राहत यहाँ पर मिलेगा, तो जुलाई में तीन प्रतिसद महेंगाई बत्त के चलते आपकी सारी जो डेटा है, वो तीन प्रतिसद तक उसमें बढ़ोत्री हो सकती है, अब बात करते हैं family pension की, ऐसे pensioners, जिसमें pensioners की death हो चुकी है, और उसके बाद उनकी जो नॉमनीज है, यानि उनकी वाइफ है, उनकी भी उस situation में अगर death हो चुकी है, तो अब आपको, अगर उनके लड़के हैं और लड़कियां हैं, दोनों अलालग situation में pension मिल सकती है, ऐसे बह लटके भी हैं अगर वो कुछ नहीं करते हैं और 25 साल से कम की एज है तो वहाँ पर भी वो फैमिली पैंसन के लिए अप्लाई कर सकते हैं लेकिन सीचुएशन यही होनी चाहिएकि फैंसन नश्य वाइप वहाँपके पे पर अपनी पैंसन के लिए फिर से अपने अप्टेट म पर चाहते हैं कि हम इस पर एक डिटेवल वीडियो बनाएं तो कमेंट बॉक्स में यस लिग जिगा हम फैमिली पैंसन आपको कैसी मिले उस पर भी वहां पर बात कर सकते हैं अब बात करते हैं ऐसे पैंसनर्स की जिनकी एज एक शा गया है लेकिन अभी तक उनको एडिशन पैंसन खातों में नहीं दी गया है। जी हां दोस्तों, ऐसे बहुत सारे पैंसर्स हैं, जिनकी ऐज 80 साल की सरभी सोच्छू, ऐसी साल की ऐज पूरी हो चुकी है, लेकिन उसके बाद भी उनको अभी तक नहीं दिया गाया है, तो ऐसा मैं गौर्मेंट ने एक notification और circular जारी किया है, और उन्होंने बताया है कि बहु कुल कुल किलियर कलाईए और उफिस में आप अपना मिलिए और उनसे सारी चीजन को बताईए कि हमने सारी information अपडेट करा दिया है, अपने record उफिस में जाकर के, उसके बाद से अब आपकी पैंसर्स में जो एडिस पर्षेंट की ब्रद्धी होती है, वहां पर हो जाएगी अपने record उफिस में जाकर के, सारे form fill up करेंगे, सारी जो भी formalities होती है, वहां सारी चेक अप करेंगे, चेक करने के बाद वहां पर सारी चीज़े information दे देंगे, और उसके बाद में आपके additional pension वहां पर लग जाएगी, अब एक और बात करते हैं, बात करते हैं यहां पर 18 मंस क पर लटस्ट अपडेट से आया है, कि आने वाले दिनों में, इस पर कोई नो कोई एक positive देखने को मिल सकता है, मीडिया में जो खबरे आ रहे हैं, अगर उनकी माने हैं, तो करमचारियों पैंसर्स और फैमिली पैंसर्स के 18 मंत के DA और पर बड़ी information देखने को मिल सकती है, ज कोईट के टाइम पे 18 मंस के DA और डी आर का area सावर रोका गया था, इसके बाद करमचारियों पैंसर्स और फैमिली पैंसर्स को बड़त वे रेट पर दिया गया था, लेकिन 18 मंस के DA और प्रोवाइड नहीं कराए गया था, इसके बाद यूनियों और फैटर से लगता से रि इप आर यूटी चैनल में, पैंसर्स कार्मचारियों एस आवज फैमिली पैंसर्स के लिए चार बड़े लेकर आजा है, जिसा कि सामने आप इतनी स्कीन पर भी देख पा रहा है, पहला बड़ा आपडेट है, पैंसर्स को जुलाई मंत में बड़ा area से मिलने वाला है, किन- मन्त के DODR पर All-Index Consumer Price Index का डेटा अभी तक नहीं आया है मैं मन्त का जून मन्त का उस पर क्या फर्क पड़ेगा क्या 53% DODR होने के बाद DODR मर्ज होगा 50% होने के बाद तीसरी सबसे बड़ी अपडेट है बहुत ही इंपोर्टेंट है पूरी वीडियो को इसलिए लास्ता देखीगा हो सकता हो थोड़ा से वीडियो लॉंग हो जाए लेकिन आपके लिए इसमें बहुत सारी इंफोर्मेशन और अपडेट्स बहुत ही जादा जान करें मिलेंगा जिसका डिरेक्टली आथर आपकी पैंसन सेली और पैंसन फैमली पर पढ़नेगा वीडियो को पूरा लास्ते देखीगा और आपसे एक अपील करना चाहूंगा अगर आपने अमारे चैनल को अभी तक फ्री में सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को फ्री में सब्सक्राइब जरूर कर लेना सब्सक्राइब के ब्लैक बटन को प्रेस करके साथी साथ आप हमारे वीडियो की लेटस्ट इंफोर्मेशन के लिए घंटे के निसान को यानि बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलेगा तब ही आपके पास मारे वीडियो की लेटस्ट अपडेटस आप आईगी और आप मारे वीडियो को इसी तरीके से आगे भी वाच कर पाएगी जैसा कि आप सब्सक्राइब को पता है कि आप हमारे चैनल पर पैंसनर्स फेंबली पैंसनर्स और करमचारियों के वेल फेर्स लेटेड न्यूस इन्फोर्मेशन और अपडेट्स देखते हैं, साथी साथ अगर किसी पैंसनस को, even करमचारी को, किसी उसके बेनिफिट से लेटेड अगर कोई डाउट है, या कोई अगर समस्या है, तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम नेक्ट वीडिय का एरियर्स मिल चुका है, मैंने अपने प्रिविएस वीडियो में कई बार इसका जिकर भी किया था, कई बार में डिसकस भी कर चुका हूँ, एंट्री पै लेवल का जो एरियर्स है, वो पैंसनस को अब धीरे-धीरे मिलने लगा है, साथी साथ कई सारे पैंसनस को, 50,000, 60, एक लाग तक का एंट्री पै लेवल का जो एरियर्स है, वो उनके खातों में पहुंचने लगा है, मैंने अपने प्रिविएस वीडियो में, मैंने बताया था कि आपको एंट्री पै लेवल का एरियर्स कैसे लेना है, किस सर्कुलर का यूज़ करना है, साथी साथ क्या-क्य सपोर्टेड डोकुमेंट्स आपको लगाने है, जिसके बाद आपको एंट्री पै लेवल का एरियर्स मिल जाएगा, उसके बाद पैंसर से वैसा ही किया, और उनको काफी हद तक अब एंट्री पै लेवल का एरियर्स था, वो मिलना स्टार्ट हो गया है, अगर आप भी चा लेकिन अभी All-Index Consumer Price Index का डेटा फिर से रुख गया है, जैसे कि फरवरी मार्च और प्रेल मंस में All-Index Consumer Price Index का डेटा नहीं पब्लिस किया गया था, उसके बाद अब मीडिया में और सोसल मीडिया में ऐसे ख़बरे आने लगी थी, कि गौर्वर्मेंट डीयर को मर्ज कर सकती 50% के बाद में, अब फिर से लेकिन उसके बाद गौर्मेंट ने जैसी Code of Conduct वापिस लिया गया, उसके बाद में करमचारियों पैंसरों और फैमिली पैंसरों को जो डीयर होता है, उसको फिर से अपडेस कर दिया गया, और उसमें बाद फिर से अब डीयर डीयर आने लगा, उसके डेटा पब्लिस कर दिया गया, लेकिन अब फिर से जो All India Consumer Price Index का डेटा वो रोग दिया गया है, तो अब फिर से ऐसी बाते होने लगी है, कि क्या सरकार इसको मर्ज करने वाली है, साथी साथ करमचारियों पैंसरों और फैमिली पैंसरों के जो डीयर होगा, उसमें क्य जाए किया जाएगा, most probably chances से 53% है, फिर भी अगर इसमें डेटा में बहुत ज़्यादा चेंज होते हैं, तो ज्यादा से ज्यादा यह 54% तक जा सकता है, इससे उपर यह नहीं जाएगा, अब बात करते हैं 18 months के DODR पर क्या बड़ा अपडेट आया है, basically 18 months के DODR पर एक बड़ जाएगा, उसको देने की बात फिर से की जा रही है, जिसमें request की गई है, आप subject में भी देख सकते हैं, request for review of decision or DNS allowances areas for COVID period, आप देख सकते हैं, जिसमें लोकसभा session में भी कई बार इसमें communicated किया गया, साथी साथ central government employees और pensioners की unions ने भी 18 months के DODR को जो रोका गया था, COVID की टाइम प काफी हद तक strong हो चुकी है, जिसके चलते कर्मचारियों और pensioners ने COVID के टाइम में कर्मचारियों ने COVID टाइम में बहुत अच्छा काम किया था, और उसके बाद उन सब का जो है, अब जो डियो डियार है, उसको उनका जो भी contribute था, उसको डियार डियार के रूपन को मिलना चा इससे अगर एक बार गॉर्मेंटर डियार नहीं दे सकती एक बार में, तो 3-4 अलाला इंस्टारिमेंट में उनको प्रोवाइट करा सकते हैं, आगे बात करते हैं, जो की आ रहा है, यह CHS के कार्ड को लेकर के, जो यूस करते हैं, वैनी फीसिस को लेकर के, आप देख सकते ह सामने, CGHS के new rules आ गए हैं, इसमें केंदरी कर्मचारियों और पैंसनस को online करना होगा, CGHS कार्ड के लिए apply सरकार ने इसमें नियम बदल दिये हैं, क्या नियम बदले गए हैं, वो भी आप देख सकते हैं, CGHS में apply करने के नियम बदल गए हैं, केंदरी कर्मचारियों और पैंसनस को CGHS के कार्ड के लिए online अप apply करना होगा, स्वास्तो और परिवाल कल्यार मंत्राल है, यानि कि Ministry of Health and Family Welfare ने केंदरी कर्मचारियों और केंदरी सरकार के पैंसनस को केंदरी सरकार स्वास्तियोजना, यानि कि CGHS कार्ड जारी करने के दिसानिदेश जारी कर दिये हैं, क्या वो दिसानिदेश हैं, वो भी आप देखेंगे थोड़ा सा डिटेल में हम, दिसानिदेश जारी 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 हैं, और उसी गाइडलाइन के बेसेस पर ही सारी ची करना होगा, एक एन सरकार का करमचारी आस्थाहीर रफ्रेंस नमबर जेनरेट होगा, जिसे आप www.cghs.nic.in पर जाकर अपलाई कर सकते हैं, या वहां से ओनलाइन फिल कर सकते हैं, उसे वेबसाइट पर उपलब्द फोर्म भरकर ओनलाइन जमा करना होगा, एक बार यह हो जान लेटर के साथ जमा करने होगे, और जैसे यह application लेटर आपके साथ जमा हो जाएगा, उसके बाद उसमें सारी चीज़ें अपडेट हो जाएगी, अपडेट के बाद वहां पर बहुत सारी चीज़ें फिर से चेंजिस किये जाएगे, जो भी आपका उसमें होगा, और चेंज जिन में 18 months के DR का area आपको मिलना चाहिए, अला कि बहुत सारे pencils यह बोलते हैं कि government जब 18 months के DR का area के लिए मना कर चुकी है, तो फिर आप बार बार इसको क्यों बोलते हैं, basically बता दूँ, 18 months के DR आपको मिलना चाहिए, बहुत सारे pencils भी इसके regarding लगातार पूछते रहते हैं, 18 months के DA, DR के बारे में क्या चीज़े चल रही है, तो उसके regarding मैंने बताया है, आगे आने वाली दुरों में इसमें बहुत सारे चीज़ें और भी अपडेट होंगी, 18 months के DA, DR पर वो भी हम आपको जरूर बताएंगे, अब हमें comment करकी जरूर बताएगा, क्या आपके 18 months के DA, DR पर वेलकम हैं आपका हमारे YouTube चैनल में, आज मैं आपको आठवे वेता नायोग पर बहुत सारी और बहुत ही important अपडेट्स तूँगा, मैं आपको बताऊँगा कि 18 months के आपका fitment factor हो सकता है, सारा एक चार्ट लेकर आया हूँ, डेटेल में बात करेंगे पूरा आठवे वेता आयोग पर आपके ग्रेट पर आपके लेबल के हिसाब से क्या का आपका basic होगा, आठवे वेता नायोग वो भी में बताऊँगा, क्या fitment factor हो सकता है, वो भी में बताऊँगा, साथी साथ 4th, 5th, 6th और 7th pay commission में, कितने percent की high होई आपकी, क्या fitment factor रहा, कितनी minimum basic salary थी, कितनी minimum basic pension थी, उस पर भी बात करेंगे, और जानेंगी कि आठवे वेतान आयोग का जो proposal है, वो government कब तक देख सकती है, तब तक लागू हो सकता है, क्या सारे इसमें अपडेट होगे, यानि एक ही वीडियो में, आपके आठवे वेतान आयोग पर, यानि कि इर्थ CPC पर सारे पर पहली बार आएं, तो चैनल को फ्री में सब्सक्राइब जरूर करेगा, सब्सक्राइब के ब्लैक बटन को प्रेस करके, साथी साथ आप हमरे वीडियो की लेटस्ट अपडेट्स के लिए, लेटस्ट इंफोर्मेशन के लिए, बैल आइकन को, यानि घंटे के निसान को करना बिलकुल मत भूलेगा, तभी आपके पास मारे वीडियो की लेटस्ट अपडेट्स आप आएगी, और आप मारे वीडियो को इसी तरीके से आगे भी बहुच कर पाएगे, सबसे पहले जानते हैं कि किन पे कमिशन में कितनी बड़ोत्री होई, थोड़ा एक रफली वो देख सकते हैं क्या फिट्मेंट फेक्टर रहा है, वो यहां पर है, साथी साथ कितनी मिनिममम बेसिक सेली थी और उसके इसाब से बड़ोत्री होई, तो सबसे पहले हम बात करते हैं फोर्थ पे कमिशन की, फोर्थ पे कमिशन में जब हम आए तो वहां पर 27.6% की टोट बेसिक सेली में बड़ोत्री होई, फिट्मेंट फेक्टर यहां भी नहीं था, और बेसिक सेली साड़े साथ सो रुपे से बढ़ करके 2550 रुपे यहां पर हुई, अब बात करते हैं, इसमें बड़ोत्री होई 54% की, और यहां से आप फिट्मेंट फेक्टर जब आपकी basic salary जो भी होगी और एक fitment factor निकल कर आएगा उसके बाद ही यहाँ पर आपकी total basic salary या basic pension count होगी suppose करिए next की बात करते हैं यानि कि 7th pay commission में 14.29% की बड़ोत्री होई और fitment factor अभी आपका जो present में है वो 2.57 है और basic salary की बात करें तो आपकी basic salary 18,000 रुपए और आपकी basic pension है वो 9,000 रुपए और आती कैसे है आपका जो भी previous में 7,000 आपकी pay commission में था और इसमें 2.57 का multiply जब किया गया तो आप देख सकते कि roughly exact 18,000 नहीं आते हैं रफली 18,000 रुपए आए सत्रा पांसो आए तो उसको 18,000 रुपए basic रुपए बेसिक बनाएगा आप बात करते हैं कि 8,000 नायोग में कितने percent का high होगा क्या fitment factor हो सकता है यो कितनी minimum basic salary या minimum basic pension हो सकते हैं अब अम उसकी बात करेंगे आपने देखा यहाँ पर 4th से 50 के commission में आप देख सकते हैं 31% का high सेवन पे commission में 14.29% का high हुआ वहीं बात करते हैं अगर 6 पे commission कि इसमें fitment factor 1.86 रहा वहीं 7 पे commission की बात करते हैं इसमें fitment factor 2.57 है जो currently अभी चल रहा है अब बात करेंगे कि क्या 8,000 नायोग में क्या fitment factor होना चाहिए पहले आप भी वीडियो को running में ही comment कर सकते हैं कि आपके प्रतिसत की high pension और salary में होने चाहिए जिससे आपकी minimum basic pension और minimum basic salary हो हम पूरा detail में चार्ट देखेंगे आठवी तनायोग में क्या चार्ट होगा क्या सारी updates होंगी चार्ट हम लेकर आए अब देख सकते हैं यह चार्ट है और हम इसमें fitment factor जो है 2.58 लेकर आए यानि fitment factor हम अगर expected बात करते हैं इसमें कम जादा भी हो सकता है exact यही भी हो सकता है मैं आपको एक roughly idea दे रहा हूं कि fitment factor 2.28 अगर हम लेकर चलते हैं तो क्या आपका basic pension होगा क्या basic salary होगी इस सारी चीज़े हम इस पर बात करेंगे लेकिन सबसे पहले इस चार्ट पर इस table पर बात करने से पहले हम थोड़ा सा यह बात कर लेते हैं कि आर्थो बेतन आयोग का proposal कब तक आ सकता है क्या इसमें updates आ July 2024 यानि कि July 2024 तक Central Government a proposal expect कर रहे है Central Government से आप देख सकते हैं Central Government has received a comprehensive proposal to establish the 8th Central Pay Commission CPC timed with the upcoming budget for 2024 expected to be unveiled in July The proposal aims to review and revise the basic pay, allowances, pensions and other benefits for Central Government employees and pensioners यानि कि July में जो budget session है जो आने वाला budget session है उसमें इसमें बात हो सकती है आगे आप देख सकते हैं urgent call for the 8th Pay Commission Mr. Sri Gopal Mr. Secretary of the National Council staff side of Joint Consultative Machinery यानि JCM for Central Government employees has urged the government to prioritize the formation of its CPC In a detailed letter to the cabinet secretary, Misra highlighted the need for this commission to address the economic challenges faced by the government employees and government pensioners तो आप देख सकते हैं कि जो NC JCM के secretary है Mr. Sri Gopal Musra उन्होंने गवर्मेंन को एक letter लेटर में आठवे तनायूप को जल से जल्द लाने की जल से जल्द फोर्म करने की बात कही गई है क्योंकि economic जो भी challenges है वो बहुत ज़्यादा face करने पड़ना है government employees को, government pensioners को अब बात करते हैं थोड़ा सा background की और क्या timing हो सकती है आठवेता नायूप की उस पर भी एक बड़ी हम आपर discussion करेंगे traditionally the central government commission is formed every 10 years to evaluate and recommend changes to the pay structures, allowances and benefits of central government employees incorporating necessary adjustment for inflation आठवेता नायूप या कोई pay commission होता है वो उसका evolution और recommendation किये जाते है उसके बेतन बत्ते और जो भी benefits होते है central government employees और pensioners के वो inflation की चलते ऐसा सब किया जाता है अब बात करते हैं इस CPC कब से start हो सकता है आठवेता नायूप का इंतिजार कर रहा है और देखना होगा कि कब तक इसमें क्या-क्या चीज़े अपडेट होती है most probably chances है कि जुलाई तक इसमें कोई अपडेट निकल कर आएगा और इसके basis पर हम fitment factor के बढ़ोतरी होने के बाद कर्मचारियों पैंसर्स और family पैंसर्स का आठवेता नायूप का घठन हो सकता है हम projection की बात कर रहे हैं यहाँ पर इसमें कोई भी बढ़ोतरी गया कमी हो सकती है projected है 8th pay commission के हिसाप से अगर हम बात करते हैं यहाँ तो आप देख सकते हैं 8 CPC for level 1 to level 5 fitment factor की बात करें यहाँ पर सबसे बड़ा role crucial role play करेगा आपकी pension आपकी सहली में कितनी बढ़ोतरी होती है तो आप देख सकते हैं हमने level 1, level 2, level 3, level 4, level 5 के यहाँ पर table लेकर आया है इसमें 6 pay commission, 8 pay commission में कितनी basic आपकी होने जा रही है वो अब stable में बताने जा रहा है तो आप सबसे पहले बात करते हैं level 1 की अगर आपका basic इस टाइम पर 18,000 रुपए है तो आपका 8 pay commission में fitment factor 2.28 के basis पर 41,000 रुपए हो सकता है वही बात करें इसमें आपका level 1 में अगर आपकी basic 18,500 रुपए है यहाँ पर हो सकता है ऐसे इसमें बड़ोत्री होती है ऐसे करके इसमें बड़ोत्री होती है आप यह table का screenshot भी ले सकते हैं या फिर आप comment box में YES लिखेंगे वहाँ से आप यह table सीदा सीदा डवनलोड कर पा केंगे आप देख सकते हैं आपकी जोभी basic होगी उसके एसाब से आप यहां पर टेबल देख लीजिगा और आप अपना जो भी आपका बेसिक है वो यहां से डाउनलोड कर पाएंगे काफी बड़ी टेबल है आप इसमें 40 कोलम्स बनाएंगा हैं अब बात करते हैं लेबल 2 की अगर लेबल 2 में आप अगर आते हैं और आपका लेबल 2 में 20,500 अगर आपका बेसिक है तो इर्थ पे कमिशन में 46,700 रुपे हो सकता है वहीं बात करें हम 21,100 रुपे अगर आपका बेसिक है तो 48,100 रुपे हो जाएगा और अगर 21,700 रुपे आपका अगर बेसिक है तो 49,500 रुपे आपके बेसिक होने की पोसिबिलिटीज वहीं आप अगर टेबल को देखें, तो सारे बढ़ते हुए क्रम में, आपकी एर्थ पे कमीशन में कितना टेबल होगा, कितना आपका fitment factor के basis पर होगा, वो आपका हो सकता है, वहीं हम लेबल 3 की बात करें, अगर आपका लेबल 3 में जो ग्रेट पे वो 2000 रुपए है, आप द जता ही जा रही है, वहीं बात करें, अगर हम फिर से 23,100 रुपए इसका basic है, तो 52,700 रुपए basic हो सकता है, लेबल 3 में फिर से अगर हम आपका basic बात करें, तो 24,500 तो 5,900 आपका यहाँ पर basic दिखाई दे रहा है, बात करें फिर से level 4 जो की grade पे होता है 2400, इसमें अगर हम ब यतने आयूग में, 2800 Great Pane होने के बाद, अगर आपका Basic 26,000 की बात करें, अगर हम Basic की बात करें, 27,000 अगर आपका Basic होता है, आपका FitVent Factor 2.8, 2.28 के बात करें, उह एक Sichती हाथ सो रॉपए आपका PRAG बात करें, वही अगर फूर्थ की बात करें, अगर आपका बेसिक 27,900 रुपए है, तो इसमें 36,600 रुपए, और अगर आपका बेसिक 28,700 रुपए है, तो 65,400 रुपए है आपकी बेसिक होने की पूरी-पूरी possibilities बताई जा रही है, अगर हम लेवल फाइब की बात करें, जिसका ग्रेट 28,800 होता है, अगर 7 CPC में स्टार्टिंग, लेवल फाइब में 7 CPC है, 29,200 होने के बाद, 66,600 रुपए यहां पर हो सकता है, वही अगर 30,000 है आपका बेसिक, तो 68,600 रुपए हो सकता है, और 31,100 रुपए है, तो 70,700 रुपए हो सकते हैं, 31,900 रुपए अगर आपके बेसिक है तो 32,000 रुपए हो सकता है, 32,900 रुपए हो सकता है, तो आपका 75,000 रुपए हो सकता है और वहीं बात करें, 33,900 रुपए आपका बेसिक होने की यहां पर 80,000 रुपए यह पोस्टिंग में जताई जा रही है, यह बहुत अच्छी टेबल है, फिट्मेंट फेक्टर यह 2.28 क के basis पर है और अगर fitment factor बदलता है तो आपकी basic पे भी बदल सकती है लेकिन expected है कि अगर 2 तक या 2.57 तक भी अगर इसमें बड़ोतरी होती है तो pension काफी बड़ोतरी हो जाएगी इसमें काफी ज़्यादा बड़ोतरी होने की बात कही जा रही है लेकिन आठो बेतनायोंग में द जरू बताएगा और अगर इसको डाउनलोड करना चाहता है इस टेबल को तो कमेंट बोक्स में यास लिंग जीगा वहां से सीधा सीधा आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे और वेलकम हैं आपका हमारे YouTube चैनल में पैंसनर्स फैमिली पैंसनर्स और करमचारियों के लिए उ इस्ट्यू आप फाइनस के डिपार्टमेंट ओप एक्समेडिचर के सेंटर्ल पैंसन अकाउंटिंग ओफिस की तरफ से एक इंपोर्टेंट ओफिस मेमोरांडम जारी कर दिया गया है जिहां दोस्तों जिससे कि आपकी फिक्च्च मेडिकल अलाउंसे और आपकी जो पैंस आपके खातों तक सही पहुचें आपके एरियर्स आपको टाइम पर मिलें और इसके लावा और भी कही सारी चीजों पर डिसकेशन हुआ पूरा डिटेल में जानेंगे हम सामड़े आपके नोटिफिकेशन भी देख रहे होंगे जो की मैंने बताया किसकी तरफ से जारी क्य करें है साथी साथ और मीटिंग में क्या-क्या हुआ कौन कौन से डिसीजन लिएगा है आपके वेल फेर से लेतिट यह आपके बहुत सारे चीजों से लेतिडियो में बात करेंगे इसके लावब आपके बहुत सारे पैंस्नों ripped निर जबेंके पने सारे एंसेशन करके अपन और उसमें एक मीटिंग जो ही चीफ कंट्रोलर है पैंसन डिपार्टमेंट्स के रूप में उनको लिया गया और उस मीटिंग में कई सारे चीजों पर बात की गई जिसमें पैंसन के जो एरियर्स हैं जो पी एओ की तरफ से सी पी एओ लेवल पर जारी किये जाते हैं उन सब पर भी वहां पर बात होई जो कि आप नोटिफिकेशन सामने देख सकते हैं पूरा डेटेल में जानेगे वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा लेकिन आप पूर हमारे वीडियो की latest information और latest updates के लिए घंटे के निसान को प्रीज करना बिलकुर मत भूलेगा तभी आपके पास हमारे वीडियो की latest updates आप आएंगी और आप हमारे वीडियो को इसी तरीके से आगी भी watch कर पाएंगे आपको information के लिए एक अपडेट देदू पैंसनास और फैम करने के लिए पूरी पूरी जो भी information होगी वो उनको अपडेट कर देंगे सामने आप एक notification देख पा रहा है चलो जल्दी से देख लेते हैं पर बाद में और भी information हो भी देखेंगे और इस meeting में क्या क्या हुआ आप देख सकते हैं office memorandum जारी किया गया है ministry of finance के department of expenditure की तरफ स जिसमें आप देख सकते हैं subject में implementation of area of pension and fixed medical allowances यानि आपके fixed medical allowances और pension के एरियर से हैं उसके implementation को लेके circular जारी किया गया है साथी साथ उसमें जो meeting हुई जो बैठक हुई उसमें क्या चीज़े हो वो भी हम बताएंगे अब देख सकते हैं यहाँ पर अब virtual meeting on the aforementioned subject was conveyed on under the chairperson of chief controller pension जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपकी जो chairperson थे उस meeting में वो chief controller थे pension के इसके लावा और भी कही सारी चीज़े हुई जिसमें इन पर बहुत सारी चीज़ों पर update दिया गया क्या-क्या चीज़े हो वो हम जानेंगे इस वीडियो में पैंसन धारकों के लिए खुसकबरी, areas और fixed medical allowances को लेकर बड़ा तौफा जारी आपको बता दूँ कि पैंसन धारकों के EPPO में fixed medical allowances और areas का column ना रहने से उनको समझ में नहीं आता था कि उनको कितना area मिला है कितना मिलने वाला है साथी साथ उनको यही नहीं पता चलता था कि fixed medical allowances या उनके जो areas है, उनकी क्या situation है, क्या है इस समस्या को पैंसन धारकों की समस्या को कें सरकार ने अब निजात कर दिया है इसमें हम बात करेंगे, पैंसन धारकों की अब नहीं होगी सुविदा, EPPO में क्या-क्या सामिल किया जाएगा, बैठक में क्या-क्या निर्ना लिएगा, इस तारीक तक सिस्टम में बदलाव करना है, यानकी सारी चीजों से बदलाव करना है, साथी साथ, मैनुवल जो पि पाजारी कर देगा है, अब pension भोगी हों के EPPO में fixed medical allowances और area का कोलम भी जुड़ेगा, जिससे pension और family pension को बहुत ज्यादा रहा दुआ पर मिलेगा, और इसके लाब अब pension धारकों को नहीं होगी, क्या-क्या सुविदाव नहीं होगी, वह भी हम जानेंगे याँ पर, इसके प्रमुक हैड को आदोस दिया गया है, कि अपने system को इस प्रकार से अपगेट कर लें, ताकि pension धारकों को किसी भी तरह की सुविदा ना हो, तो आप देख सकते हैं कि आपके लिए जितने भी वहाँ पर बाकी चीजे होती है, उन सब चीजों के लिए CPCS को एक important update दिया गया इसके तहित उनको बोला गया है कि आपकी उनके system में उसको अपगेट किया जाए, साथी साथ अपगेट करने के बाद वहाँ पर सारी चीजें pensions को बताई जाएं, जिससे pension धारकों को कोई भी सुविदा वहाँ पर कोई भी असुविदा का वहाँ ना हो, और pensions को चंद सेक और उनके area के जुड़े सभी cash, जो भी कितने भी cash होंगे सारे, यानि जो भी issues होंगे digitally रूप में भेजे जाएंगे, आप pension धारकों के EPPO में fixed medical allowances और area का column रहेगा, जिससे pension भी इन बातों से आवगत रहेंगे, अभी ताब आपको पता है कि जितने भी आपकी CPAO से सारी च concerns को बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना अपड़ता था, अब ये सारी चीजे नहीं होंगी, और fixed medical allowances और area का column आ जाएगा, जिससे सारी और इसके लावा CPAO आपके जितने भी cases होंगे, वो सारी चीजे टेली करेंगे, और टेली करने के बाद आपको सारी चीजे एक ह साथ उहां पर ली जाएंगी, इसके लावा CPAO द्वाना ने 6 मई 2024 को एक circular जारी किया, जो कि मैं पहले दिखा चुका हूँ, इस मामले में एक बैठक भी हो चुकी है, और इस बैठक में क्या-का निर्णा लिया गया, वो भी हम देखेंगी इसमें, इस बैठक में pension area और fixed medical allowances को लेकर एक बहुत ही detailed discussion किया गया, और इसके बाद ये निर्णा ही लिया गया, कि इस PPO में सामिल कर दिया जाए, पैकि pension होगी, पैंसन के सारी चीज़ें उनको अवगत हो सके, उनको कितना area मिलता है, कितना fixed medical allowances बढ़ रहा है, और भी areas कितना है, और भी बाकी सारी उस circular में मैंने आपको बताया, जो circular मैंने पहले Ministry of Finance का Department of Expenditure का बताया था, उसमें ये सारी चीज़ें, वहाँ पर mention की गए थी, अगर आप भी उसको download करना चाहते हैं, तो comment box से yes लिखेगा, वहाँ से सीधा download कर पाएंगे, और भी चीज़ें हैं उसमें वह भी detail में मैं बता कर लें, इसके सार्थक नतीजे मिलने के बाद, fixed medical allowances और pension से जुड़े सभी areas के के केसों की पिखरिया, digital तरह से, पूरी digital तरह से होगी, और इसके बाद EPPO, fixed medical allowances, areas ये दोनों column सामिल होने के बाद, pension दार्खों को किसी भी तरीके, कोई भी समस्या नहीं आगे, यानि कि जो अब ही मैंने बताया, 6 माई 2024 का जो लेटर आया, Ministry of Finance के Department of Expenditure के CPA की तरफ से, उसमें ये सारी चीजें, CPCC को head को का गया, कि 15 माई 2024 तक आप अपनी system में जरूरी बदलाव कर लें, और इन columns को भी add कर लें, इससे pensioners के लिए, वहाँ पर कोई भी समस्या का नहों, और सारी अपने EPPO में ये सारी चीजें देख सकेगा, कि उसके fixed medical allowances या area की situation क्या है, क्या status है, क्या उनको मिला हुआ है, क्या बैंक के पास पहुच गाया है, इसके लावा, CPO ने अब बताया है कि अगर pension भुकतान करने वाली बैंकों को इस प्रिकडिया को सुरू करने में कोई परि डिश्टल कर दी जाएंगी, और डिश्टल होने के बाद में pension को बहुत ज्यादा रहात मिलेगी, देख सकते हैं, जैसे कि मैंने notification या बोल सकते हैं, circular पहले भी आपको बताया था, इस circular के जलिए ही सारी चीजें pension और pension, pension के जितने भी benefits हैं, चाहे उनके areas में pension को लेकर या फ कर सकते हैं, important circular है सभी pensioners के लिए, implementation होना चाहिए, pension के जितने भी areas हैं, और fixed medical allowances है, क्योंकि बहुत सारे pensioners और family, pensioners ऐसे होते हैं, जिनको इन सब चीजों के बारे में नहीं पता होता है, यार हाल में ही pensioners के कर्मचारियों से pensioners बने होते हैं, तो उनको PPO के बारे में बहुत सारी चीज़ें अपडेट हो जाएंगी, fixed medical allowances और aiders के लेकर के, इससे उनके सारी चीज़ें घर पर ही सारी हो जाएंगी, और चन्द सेकेंड में आप ये सारी चीज़ें देख पाएंगे, और साथी साथ अपनी pension slip भी डाउन देखेंगे.